मुझा अप्राइब कर दो आज हम आप लोगों के लिए जो रेसिपी लेकर आ है वह है चिकन पिजा बनाने के लिए सबसे पहले में आपको दो के बारे में बताती हूं कि हम डो किस तरीके से गुनेंगे और किन किन चीजों की ज़रूरत पढ़ेगी तो यह देखे हमारे पास है 2 कप मैदा अगर ग्राम हम दूद है थोड़ा सा नीम गरम पानी है जिसे हम दो को गूंदेंगे तो चलें बनाना शुरू करते हैं बिस्मिल्लाय रख्मान इरहीं सबसे पहले हम इस डालेंगे चीनी डालेंगे नमत और इसे अच्छी तरीकी से अज़ा को इंसाब अज़ा को मिक्स कर लेंगे बिस्मिल्लाय रख्मान इरहीं यह ओईल डालेंगे थोड़ा सा हम रोक लेंगे और यह हमारे पास दूद है बिस्मिल्लाय रख्मान इरहीं तूद डालेंगे इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे अब हम पानी से इसे अच्छी तरीके से गुन देंगे सारा पानी डाल देंगे और अब हातों की मदद से इस डो को हम गुनेंगे बिस्मिल्लाय रख्मान इरहीं डो हमने ज़रा नरम गुननी है यह देखें इस तरीके से बिल्कुल नरम गुनना है बस इस तरीके से हमने यह देखें कितनी नरम डो गुन दिये और जो मैंने तेल रुका था वो हम इसमें डालेंगे अच्छी तरीके से और डो को हमने इतनी देर तक रखना है कि यह अच्छी तरीके से राइस हो जाए इसे हम ढखके रखते हैं तकरीबन हम दो घंटे लगेंगे इसे हम ढखके रख देते हैं यह देखें यह हम अब इस चिकन बनाएंगे पिज़ा के लिए पहले मैंने डो बनाना आपको चाहिए जो हमने टॉपिंग करनी है चिकन की यह हमारे पास है चिकन आदा किलो आदी प्याली हमारे पास दही है टू टेबल स्पून हमारे पस ऑईल है वन फोर टीस्पून पीसीवी काली मिर्चे हाफ टीस्पून हमारे पास कुटीवी लाल मिर्चे हाफ टीस्पून गरम पहले हमने इसमें बढ़ना दालनी हैं और इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स करेंगे आप चाहिए इसे मेरीनेट न करके भी रख सकते हैं पहले से यह देखें मेरिनेट हो गया अब हमने इधर एक पैन रखावाई बिस्मिल्लाय रख्माने रहें इसे हम पकाएंगे यह देखें अच्छी तरीके से मिफ करके इसे तक्रीबर हम 10 मिनट के लिए धक्के पकाएंगे यह देखें पांच मिन्ट हो गए से पकते वे अब इसके ओपर हमने अद्रक लेसन हाफ हाफ टीस्पून दोनों डालने यह मैं बाद में डालती इसलिए आप लोगों को बताना भूल गई थी वैसे आप इसमें मिक्स भी कर सकते इस तरह से करने से ज़रा इसके अद्रक लेसन मारी पिज्दा की आप हममे Battle बन कर देंगे यह देखें मारी डूρ आइस हो गई है यह देखें माशआ Allah यह द Dorothy देखें और यह द्यांसी राइस होई है ओढ़ों आप हम इसे निकाल लेंगे और हम डो इसके ऊपर निकालेंगे अच्छी तरीके से हम पंच्ट डाउन की में कि अनधे ऩरहे हूं को यहां out कि जू समया जू से खकें कि जूस होतीज ए चिकन की चीज़े के दिखा को यह रहे पास हमारे पास इस तरीके से लंबे काटी है यह प्याज है यह चेडर चीज है मारे पास और यह पिज़ा सोस है जो मेरी हॉममेट पनी वी हैगी इंशाला इसकी रेसिपी में आपके साथ शेयर जरूर करूंगी ब्लैक औलिप्स हर्प जरूरत है और यह दो मैंने सांचे लिये में हैंगे ज हैंक यह कि तरहने सम Girer प्राइशा और यह Icarna जाने जाएंगे जो इसमें हम बनाएंगे तो चले साथ करते हैं यह आ पस एक बड़ा सांचा और एक चोटा है आपकार का इस बांगी और शेयर चोटांगे लोंगी और एक ल्याधर आपके सांचे एसह से लिए में हम हम इस्तेमाल करेंगे इसके भिलाने के लिए करें हमारे इक्वल चारों तरफ से एक जैसा यह देखें यह में इस सांचे पर थोड़ा सा और लगाएंगे तरीके इसका ग्रीज करेंगे यह देखें ग्रीज कर लिया अब हम इसको ठाएंगे और बिस्मिल्लार रख्मानी रहीं इस तरीके से यह देखें इस तरीके से हम चारों तरफ यह देखें हमने इसे सेट कर लिया अब फोक की मदद से हमने इसमें निशान लगाने ताके यह हमारी डोग फूले नहीं और इसे हम तक्रीबन दस मिनट के लिए दुबारा रेस्ट देएंगे फिर उसके बाद आपको बताते हैं देखें इसे भी हमने अच्छी तरीके से रोलर पिंट से एक जैसा बेल दिया है अब हम इसको इसे भी लगा देंगे और उपर जड़ा देंगे इसको किनारे अच्छी तरीके से सैट हो जाएं इसे भी हमने फोक की मदद से निशान लगा दिये और दस मिनट इसे हम ढगके रखेंगे फिर आप से मिलते हैं अब हम इसमें पहले पिज्जा सोस लगाएंगे शी तरीके से पिज्जा सोस लगाएंगे सब तरफ देखें अच्छी तरीके से सोस लग गई अब हम इसे बिसमिल्लाय रख्मानी रहीं चिकन रखेंगे चिकन डाल दिया अब हम इसमें चीज ग्रेट करके डालते अब हम एक एक स्लाइस हमने प्यास के रखने इस तरह करके तॉपिंग आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं अब हम इसके बाद रखेंगे एक एक स्लाइस टिमाटर के हमने रखने इसके बाद फिर हम थोड़ी चीज ग्रेट करेंगे अब इसको हम रखेंगे विडाउट अवन दिखा रही हुए आपको और अवन में यह मैंने पहले से प्री हीट करावा है यह तेखें मैंने कढ़ाई रखी विए प्री हीट करने के लिए जब भी आप कोई चीज बनाएं पहले 10 मिनट प्री हीट कर लें बिस्मिल्लाय रख नहीं डिख माने मिने एक रखावा है में हम रखेंगे तक्रीबान हम इसे 15 मिल्य तक रखेंगे यह मैं हमने इसे रखनाए हम सोस लगाएं गे इस तड़ीक है पहला के लगा ना है हम वैसे पिजा सोस बनी बनाई बजार में मिल जाती है वगए घर खुद तयार करिएगी लगाएंगे अब इसमें हम चीज जालेंगे यह हम आवन में रखेंगे प्यास के स्लाइसिस शिम्ला मिर्च उसके स्लाइसिस रखेंगे इसके बाद हमने टिमाटर के स्लाइसिस देने हैं और इसके बाद हमने ग्रेट करना है चीज इसके उपर इसके उपर औलिक्स लगाएंगे टॉपिंग आप अपनी मर्जी से कम ज्यादा जैसे आप लोगों को अच्छा लगे जो बच्चे आपके खाना पसंद करें देखें यह भी हमने और बनाया है मैं मिक्स हर्प डालूंगी अगर आपको पसंद है तो आप डालें नहीं पसंद क्रिस्पी होई आपको तकरे आपके तक्रिछ अवं में रखेंगे अवन हे मेरा प्रीषए विश्मिल्ला रख्मानी रहीं कि हम वजनी चीज रख दें ताके ना इसकी भापना निकले स्टीम इसकी अंदर ही रहे हैं बिसमिल्ला रख्मान इरहीम यह देखें माशाला से मारा पिज़ा तयार है अब इसे हम निकाल लेंगे बाहर दस से बारा मिंट में तयार हो गयाएगा माशाला से इतना अच्छा त लुख भी कि पाला रहे हैं रहे हैं कि मैं एक प्यूम्म एर रख्मान इरहीम माशाला है यह सम्ञाला यह देखें यह जूर्प हमरा पिज़ा तयार है यह ताह्म इसे था मींचालते हम्यूं अब मैं आपको इसके फाइनल लूक दिखाती हूंगी किए देखें कितना अच्छा हमारा पिर्जा नीचे से भी अच्छी तरीके से पक गया हैगा इसी तरीके से यह धिष्जा है और सौफ्ट बनाएका यह देखें यह देखें बहुत अच्छा बन गया है यह देखें हैं हमारे दोनों पिज्टे तयार है अब मैं आपको इसको काट की दिखाती है बिस्मिल्ला इरख्मानी रहीं ये देखें माश़ाला से मारा पिज़ा कि तेयार है अपनूला माशबाला हमारा चिकन पिज़ा त fondo यह बच्छों को बड़ों को सबको बहुत पसंदा आता है मैंने बहुत आशान तरीके से आप लोगों को ये पिज़ा बनाना बताया है आप लोग भी घर में ज़रूर बनाएं अपने बच्चों को खिलाएं अपने आपके महमान आते हैं आप उन्हें खिलाएं अपने लिए बनाएं बहुत ही आसान तरीके से जटपड बन जाता है यह पिज़ा और अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसनाती है तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें नीचे बने बेल आइकोन को जरूर प्रेस कर दिया करें ताकि मेरी हर नई आने वाली रेसिपी आपको पहले देखने को मिले शुक्रिया